हे गाइस, तो स्वागत है आपका Captain B2 के चैनल में, जहां आज हम बात करने वाले हैं spiderman no way home के डॉक्टर स्ट्रेंज एंड स्पाइडरमैन के मिरर डायमेंशन के सीन के बारे में, जो कि इस मूवी का बहुत ही इंपॉर्टेंट सीन होने वाला है। और इस सीन के वजह से ही डॉक्टर स्ट्रेंज स्पाइडरमैन की मूवी में गायब रहेंगे ज़्यादातर टाइम, और वो स्पाइडरमैन की हेल्प नहीं कर पाएंगे स्पाइडरमैन के विलन्स को पकड़ने के लिए। इसीलिए वो उसके वेब शूटर्स को मैजिकली अपग्रेड करेंगे, जिसके बारे में तो हम लोगों को बहुत पहले ही पता चल गया था, प्लस ट्रेलर 2 में हम लोगों ने देखा ही। ऑब्वियसली मैं जो बताऊंगा वो Theories होंगी बेस्ड ऑन जितने भी ऑफिशियल क्लिप्स निकले हैं, जिसके वजह से इसके सही होने के चांसेस उतने ही हैं जितने गलत होने के। वैसे तो मैं spiderman no way home के tv spot का breakdown का स्क्रिप्ट लिख रहा था, लेकिन जब मैं इस ट्रेन सीक्वेंस को एक्सप्लेन करने वाले पार्ट पे आया तो मेरा दिमाग ही घूम गया। तो सोचा सबसे पहले एक सेपरेट वीडियो में इसको कवर कर लेता हूं, उसके बाद से वो tv spot का breakdown वीडियो लाऊंगा। लेकिन उस पर आने से पहले मैं आप लोगों को एक स्पॉइलर वार्निंग देना चाहूंगा कि अगर आप लोग डायरेक्टली मूवी को हॉल में जाके एंजॉय करना चाहते हैं तो आपको मालूम है कि यहाँ पे क्या करना है। और जिनको स्पॉइलर से फर्क नहीं पड़ता है वो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा ताकि मुझे पता चले कि हमारे गैंग में कितने लोग हैं। याद है मैंने अपने लास्ट वीडियो के एंड तरफ में बताया था कि डॉक्टर स्ट्रेंज का ये सीन ट्रेलर में दिखाए गए एंड के एक सीन से बहुत हद तक मैच खाता है, इतना कि अगर आप उसको फ्लिप कर दो और दोनों को साइड बाय साइड रख के देखो तो ऐसा लगेगा कि दोनों सेम शॉट हैं, सिर्फ बैकग्राउंड और वीएफएक्स चेंज कर दिए गए हैं। एंड now guess what, एक tv spot में उन लोगों ने ये खुद ही करके हमें दिखा दिया। प्लस ट्रेन सीक्वेंस के आगे के कुछ और शॉट देखने को मिले जो कि बॉस बहुत कुछ रिवील कर गए। वैसे टेक्निकली वो आगे के सीन नहीं है, बल्कि ट्रेलर 1 का ही सीन है, बस उसका बैकग्राउंड बदल दिया गया है। याद है हम लोग बात कर रहे थे कि डॉक्टर स्ट्रेंज का क्लोक ऑफ लेविटेशन कहाँ गया, एंड हो सकता है कि ये डॉक्टर स्ट्रेंज मेफिस्टो या वांडा द्वारा कंट्रोल है, तो फलाना ढिंकाना जैसी Theories बना रहे थे। बट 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 अब एक बार इस tv spot के इस सीन को देखिए जिसमें आप क्लियरली देख सकते हैं कि डॉक्टर स्ट्रेंज सेम पोस्चर में है, बस बैकग्राउंड बदल दिया गया है। साथ ही साथ क्लोक ऑफ लेविटेशन को भी यहाँ पे ऐड कर दिया गया है। विश शोज कि भैया मार्वल वाले ट्रेलर में हम सबका काट रहे हैं और अच्छे से मिसलीड करने की कोशिश कर रहे हैं। वो लोग एक टोटली डिफरेंट सीन बना रहे हैं ट्रेलर के लिए ताकि हमें मूवी में क्या हो वो पता ना चले। बट क्या है ना, एक इंसानी फितरत होती है कि जो चीज आपको ना करने को कहा जाए या फिर छुपाने की कोशिश की जाए, हमारा ध्यान उधर ही ज्यादा जाता है। अब सीन क्या है वो तो आप समझ ही गए। अब एक बार उनके डायलॉग्स पर ध्यान देते हैं जो कि ट्रेलर 1 में तो नहीं थे, लेकिन ट्रेलर 2 में यहां पर हमें दिखाया गया कि Peter बोलता है कि कोई ना कोई रास्ता तो होगा, जिस पर डॉक्टर स्ट्रेंज बोलते हैं कि there isn't. अब ट्रेलर के फ्लो में तो ऐसा लगता है मानो स्पाइडरमैन दूसरे दुनिया से आए विलन्स के जान बचाने के लिए कह रहा हो, बट what if वो किसी और चीज के लिए ऐसा कह रहा हो। पहले ये सीन कैसे प्ले आउट होगा वो मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि इसके दो ही पॉसिबिलिटी है। और पहला पॉसिबिलिटी ये है कि डॉक्टर स्ट्रेंज ने मिरर डायमेंशन प्रिकॉशन के तौर पर इसलिए खोला ताकि इन केस गलती से उस बॉक्स में क्या दूसरे डायमेंशन के बीइंग या दूसरा कुछ अनलीश हो जाए Peter के मिस हैंडलिंग के वजह से, तो वो मिरर डायमेंशन तक सीमित रहे और रियल वर्ल्ड में कोई भी इफेक्ट ना डाले। बट अनफॉर्चुनेटली वो अनलीश होता है जो कि इन पर्पल क्रैक्स वाले इफेक्ट द्वारा निकल रहे होते हैं, जिसको रोकने के लिए स्पाइडरमैन डॉक्टर स्ट्रेंज से कहता है कि कोई ना कोई रास्ता होगा, जिस पर डॉक्टर स्ट्रेंज कहता है there isn't. And TV spot के इस सीन में जब वो there isn't बोलता है तो पीछे में आप पर्पल इफेक्ट वाले क्रैक को देख सकते हैं। पहले ट्रेलर में तो हमें ऐसा लग रहा था मानो पीटर इतने सारे ट्रेन को आसमान में देखकर कह रहा है कि कोई ना कोई रास्ता होगा, बट टीवी स्पॉट के इस सीन को देखने के बाद से ऐसा लग रहा है कि there is a possibility कि वो उन पर्पल क्रैक्स से आ रहे खतरे की ओर देखकर कह रहा हो कि कोई ना कोई रास्ता होगा। वैसे तो ये कोई बड़ी बात नहीं होनी चाहिए क्योंकि एंशिएंट वन ने कहा था कि हम जो भी मिरर डायमेंशन के अंदर करते हैं उसका असर रियल वर्ल्ड में नहीं होता। लेकिन मॉडो ने भी उसी मूवी के अंदर बताया था कि काइसिलियस डार्क डायमेंशन से पावर लेता है, जिसके वजह से मिरर डायमेंशन में वो बहुत ही ज्यादा पावरफुल है। प्लस ज्यादातर लोगों ने इस पर्पल क्रैक को देखकर यही अंदाजा लगाया होगा कि ये डोरमामू के आने के संकेत हो सकते हैं, लेकिन डोरमामू यहाँ नहीं आ सकता क्योंकि उसने डॉक्टर स्ट्रेंज मूवी के अंदर डॉक्टर स्ट्रेंज को जुबान दी थी कि वो कभी अर्थ वापस नहीं आने वाला, और ऐसे बीइंग का जुबान की बहुत ही ज्यादा वैल्यू होती है। बट इन केस वो आने के बारे में सोचे तो डॉक्टर स्ट्रेंज के पास आई ऑफ अगामोटो है जिसमें टाइम स्टोन भी है। अब टाइम स्टोन को तो स्पाइडरमैन के पोस्टर में ही कंफर्म कर दिया गया था, बट उससे पहले ही हमने अपने एक वीडियो में बताया था कि वो वापस कैसे आया है, तो अगर आप इंटरेस्टेड है तो उसको चेकआउट कर सकते हैं, क्योंकि कुछ लोग कंफ्यूज्ड हो सकते हैं एज एंड गेम के अंदर थानोस ने कहा था कि उसने इन्फिनिटी स्टोन्स को रिड्यूस टू एटम कर दिया था। खैर यहाँ पर जो बात नोट करने लायक है या फिर कहीं कंक्लूड करने वाली है वो ये है कि डोरमामू ने कहा था कि वो अर्थ दोबारा नहीं आएगा या फिर उस पर कब्जा नहीं करेगा, लेकिन उसने ये थोड़ी कहा था कि वो किसी और को अर्थ पे कब्जा करने के लिए नहीं भेजेगा या फिर अर्थ पे कब्जा करने की कोशिश करने वालों की मदद नहीं करेगा। एंड we all know कि Doctor Strange multiverse of madness में शुमा गोराथ होगा तो उसके ही आने के चांसेस यहाँ पे सबसे ज्यादा है। एंड शुमा गोराथ ही क्यों, तो इसका जवाब भी बहुत ही ज्यादा सिंपल है और वो ये है कि वो बहुत ही पावरफुल बीइंग है डोरमामू के जैसे, बट वो डायरेक्टली डोरमामू के जैसे अर्थ में नहीं आ सकता क्योंकि पवित्र स्तंभ यहाँ पे स्थापित है। बट वो मिरर डायमेंशन के थ्रू तो आ सकता है या फिर अमेरिका चैवेज को यूज कर सकता है, जो कि अभी स्पेकुलेट किया जा रहा है कि ऐसा ही होगा। Well Doctor Strange multiverse of madness में क्या होगा वो तो उस वक्त देखेंगे, लेकिन स्पाइडरमैन नो वे होम में जो हो रहा है उसके बारे में बात कर लेते हैं। डॉक्टर स्ट्रेंज का स्पाइडरमैन को अपने विलन्स को पकड़ने भेजना और खुद किसी काम में उलझे रहना दर्शाता है कि स्पाइडरमैन के विलन से बड़ी थ्रेट को उनको डील करना है, इसीलिए वो स्पाइडरमैन के वेब शूटर्स को मैजिकली अपग्रेड कर देते हैं ताकि वो उनको डिटेक्ट करके पकड़े, जबकि डॉक्टर साहब मिरर डायमेंशन में फैले हुए रायता को साफ करे। यहाँ पर एक पॉसिबिलिटी ये भी हो सकती है कि ट्रेलर टू के एंड में जो डॉक्टर साहब अपने स्टैचू ऑफ लिबर्टी के चारों ओर देखते हुए बोलते हैं कि मैं इनको नहीं रोक सकता हूं, वो असल में मूवी के बीच में इस ट्रेन सीक्वेंस का ही पार्ट हो, लेकिन उन लोगों ने इसके वीएफएक्स एंड बैकग्राउंड बदलकर हमें ऐसा दिखाया कि ये मूवी के एंड का हो। एज ये तो एविडेंट है कि डॉक्टर स्ट्रेंज मिरर डायमेंशन में जाएंगे एंड वहां वो पर्पल क्रैक इफेक्ट देखने को मिलेगा जिससे कोई ना कोई आने के चांसेस हैं। लेकिन जस्ट इमेजिन कि अगर ये रियल वर्ल्ड में रियल टाइम में हो रहा हो तो ये डॉक्टर स्ट्रेंज के अलावा कई सारे सॉर्सरर नोटिस करेंगे और वो भी उसको रोकने के लिए आएंगे, स्पेशली वोंग भी। पर अगर ये मिरर डायमेंशन के अंदर में हो रहा हो तो इसके बारे में सिर्फ उसी को पता होगा जिसके वजह से ये हो रहा है, जो कि है डॉक्टर स्ट्रेंज। शायद इसीलिए डॉक्टर स्ट्रेंज किसी दूसरे सॉर्सरर से मदद नहीं ले रहे हैं और वो खुद ही इससे डील कर रहे हैं, क्योंकि ये उनका फैलाया हुआ रायता है और इसे उन्हें ही साफ करना होगा। ये रायता मिरर डायमेंशन में फैला हुआ है तो वो रियल वर्ल्ड में जाकर इसका सोल्यूशन खोजने में बिजी हो जाएंगे, जिसके वजह से स्पाइडरमैन नो वे होम में वो स्पाइडरमैन की मदद नहीं करेंगे बाकी विलन्स को पकड़ने के लिए। वेल, अभी तक जो मैंने बताया वो पहला तरीका था कि ये मिरर डायमेंशन वाला सीक्वेंस या फिर ये ट्रेन सीक्वेंस कैसे टेक प्लेस कर सकता है। अब चलते हैं दूसरे तरीके की ओर। सो गाइज, ये बात तो क्लियर है कि स्पाइडरमैन वर्सेस डॉक्टर स्ट्रेंज हमें देखने को नहीं मिलने वाला, क्योंकि ट्रेलर के अंदर जो डॉक्टर स्ट्रेंज करते हुए हमें दिखाए गए हैं यही काफी है स्पाइडरमैन को हराने के लिए। क्योंकि आप लोगों ने एवेंजर्स एंड गेम के अंदर देखा ही कि कैसे एंशिएंट वन ने एक मूव के अंदर ही हल्क को हरा दिया था, तो स्पाइडरमैन किस खेत की मूली है, which implies कि यहाँ पे डॉक्टर स्ट्रेंज स्पाइडरमैन को सबड्यू या हराना नहीं चाहते हैं। यहाँ पे मेरे ख्याल से डॉक्टर स्ट्रेंज मूवी के जैसा ही कुछ दिखने वाला है, जहां पर एंशिएंट वन जब डॉक्टर स्ट्रेंज को फ्री में मल्टीवर्स की सैर करवाती है और आने वाले खतरे के बारे में बताती है, तो उसी सीन के दौरान हमें डोरमामू की एक झलक देखने को मिलती है। तो उसी तरह हो सकता है कि डॉक्टर स्ट्रेंज यहाँ पे स्पाइडरमैन को मिरर डायमेंशन में ले जाकर उन आने वाले खतरों के बारे में बताए जो कि इस बॉक्स से या फिर उन विलन्स के यहाँ रहने के वजह से हो सकते हैं, जिसका डेमो दिखाने के लिए मिरर डायमेंशन में वो उन पर्पल क्रैक इफेक्ट से आ रहे खतरों को दिखाएं या बताएं, जिसके बाद से स्पाइडरमैन डॉक्टर स्ट्रेंज की बात मानकर उन विलन्स को पकड़ने जाए। एंड इसीलिए डॉक्टर स्ट्रेंज स्पाइडरमैन के वेब शूटर्स को एन्चेंट कर देते हैं मैजिक से, ताकि दूसरे यूनिवर्स के आए विलन्स को वो खोज कर पकड़ पाएं। ट्रेलर्स में इतना मिसलीड करने की कोशिश की जा रही है कि मैं क्या ही बताऊं, बट जितने पॉसिबिलिटीज या Theories मैं सोच पाया वो मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दिया। बाकी आप लोगों को कैसी लगी ये Theories, या फिर आपके पास कोई दूसरी बेहतर Theories या फिर अच्छी या फिर वाइल्ड थ्योरी है तो आप हमें कमेंट सेक्शन के जरिए बता सकते हैं, या फिर कोई थ्योरी है तो वो भी आप हमें कमेंट सेक्शन के जरिए पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि वो भी आपके जैसे इस वीडियो को एंजॉय कर पाएं। और चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक प्लस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आप ऐसे ही वीडियोस मिस ना करें। चैनल के पुराने व्यूअर हैं तो प्लीज चेक कि आपने बेल आइकन दबाया है या नहीं। अगर आपने दबा दिया है तो वेल एंड गुड, और अगर आपने नहीं दबाया है तो इसे दबा दे ताकि आप हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिस ना करें। इसके अलावा हमारे चैनल का एक छोटा सा मोटो है जो कि है लोगों की मदद करें, अपना ख्याल रखें एंड कीप मूविंग फॉरवर्ड का रट लगाकर आगे बढ़ते रहें। Thank you for watching this video, stay tuned.